हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 16.2 का क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं क्या है। A die is thrown, describe the following events. एक डाई को फेंका गया और उसके बेसिस पे ये बहुत सारे इवेंट यहाँ पे परफॉर्म करने हैं। मीन्स ये जितने भी हमें इवेंट दे रखे हैं इनके हमें सैंपल स्पेस फाइंड आउट करने हैं, देन उसके बेसिस पे हमें इनकी आंसर्स देने हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे करेंगे। सबसे पहले क्या लिखना है हमें, डाई को थ्रो किया है तो उसके फेस देख लेंगे हमारे। तो क्या लिखेंगे, faces on a die. Die के ऊपर कौन कौन से पॉसिबल फेस होते हैं, 1 2 3 4 5 और 6। क्लियर हो गया। अब सबसे पहले इवेंट ए की बात करते हैं, तो यहां पे क्या लिखेंगे, sample space of event A. A event के अंदर क्या क्या सैंपल स्पेस होंगे हमारे, क्या कहा है, ए नंबर लेस देन 7। एक नंबर होना चाहिए जो 7 से लेस हो। अब डाई के ऊपर सारे के सारे नंबर जो होते हैं वो 7 से लेस होते हैं, तो इसके अंदर सैंपल स्पेस क्या आ जाएंगे, ये सारे नंबर्स, क्योंकि सारे के सारे क्या है, लेस देन 7 है हमारे। इवेंट ए के सैंपल स्पेस क्लियर हो गए होंगे। नेक्स्ट बी के देखते हैं हमारे क्या है, sample space of event B. B के इवेंट देख लेते हैं, sample space a number greater than 7। अब ये जो फेस है इनमें कोई भी नंबर आपको 7 से ग्रेटर दिखाई दे रहा है? नहीं है, कोई भी नहीं है। तो ये क्या हो जाएगा हमारा नल सेट। या तो फिलिंग द ऐसे ब्लैंक हम ब्रैकेट लगाएंगे या फिर इस तरीके से हम फाई लिख देंगे। फाई को इसके अंदर नहीं लिखना है, वो नल सेट नहीं होगा। क्लियर? चैप्टर नंबर फर्स्ट के अंदर अच्छे से पढ़ रखा है। थर्ड पे चलते हैं, sample space of event C. Event C a multiple of 3। इसमें देखो कौन कौन से फेस हमारे मल्टीपल ऑफ 3 हैं, एक तो 3 है, एक 6 है, ये दो ही तो हैं, तो इसके अंदर सैंपल स्पेस क्या हो जाएंगे, 3 और 6। ये भी क्लियर है। Sample space of event D, D event के हम सैंपल स्पेस देखते हैं क्या आएगा। ए नंबर लेस देन 4, क्या कहा है उसने, a number less than 4। Less than 4 मतलब 4 को हम नहीं लेंगे, लेस देन इक्वल टू लिखा होता तब 4 लेते। अब लेस देन 4 बोला है तो 4 से लेस कौन कौन से हैं, 1 2 और 3। तो हमारे सैंपल स्पेस क्या हो जाएंगे, 1 2 और 3। आगे बात समझ में। नेक्स्ट पे चलते हैं। ई इवेंट क्या है, an even number greater than 4। एक इवन नंबर होना चाहिए और क्या 4 से ग्रेटर होना चाहिए, दो कंडीशन साथ में है। तो यहां पे क्या हो जाएगा, sample space of event E.
फोर से ग्रेटर इवन नंबर कौन सा है, सिक्स है, तो यहां पे क्या हो जाएगा हमारा सिक्स एलिमेंट आ जाएगा बस। लास्ट देखते हैं sample space of event F. यही चीज समझने की है बस, और कुछ भी नहीं है क्वेश्चन के अंदर। A number not less than three, एक नंबर जो है थ्री से लेस नहीं होना चाहिए, थ्री से बड़ा हो सकता है, थ्री भी हो सकता है, बट उसने लेस देन थ्री बोला है, तो हमारे क्या हो जाएंगे थ्री फोर फाइव और सिक्स। ध्यान से देखो, number not less than three, three से कम नहीं होना चाहिए, थ्री हो सकता है क्योंकि उसने बोला है यहां पे a number not less than equal to three बोलता तब हम थ्री नहीं लेते। अब ओनली लेस देन थ्री बोला है तो थ्री फोर फाइव सिक्स ये सारे नंबर क्या हैं, लेस देन थ्री नहीं है। सारे सैंपल स्पेस समझ में आ गए होंगे। अब इस बेसिस पे अपने आंसर्स देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं हमारा क्या क्वेश्चन पूछा है। सबसे पहला यहां पे देखेंगे, पहला पूछ रखा है ए यूनियन बी। ये हमारा ए था, ये हमारा बी था, इन दोनों का यूनियन, यूनियन मतलब इसके एलिमेंट्स भी इसके एलिमेंट्स भी कंबाइंड करके लिख देंगे, और जो एलिमेंट हमारा दो बार आ रहा होगा उसको एक बार ले लेंगे। तो क्या बन जाएगा A union B, one two three four five six, ये हो गया ए यूनियन बी। इसके अंदर तो कोई था ही नहीं एलिमेंट, तो ये और इनका कॉम्बिनेशन ये बन गया हमारा। सेकंड पे चलते हैं A intersection B. A intersection B का मतलब ए इवेंट और बी इवेंट के अंदर कॉमन क्या है भाई, कुछ भी कॉमन नहीं है। इसके अंदर तो छह एलिमेंट है, one two three four five six, और बी के अंदर तो कोई एलिमेंट है ही नहीं, तो ए इंटरसेक्शन बी क्या हो जाएगा हमारा, नल सेट। नेक्स्ट चलते हैं, क्या है बी यूनियन सी। बी और सी का यूनियन देखते हैं अब क्या आएगा। बी ये है, सी ये है, तो फाइव का और थ्री और सिक्स का यूनियन क्या हो जाएगा, थ्री और सिक्स। ये फाइव नहीं लिखना है, कहीं ये सोचो सर फाइव भी तो लिखेंगे, फाइव का मतलब है जीरो सेट, उसके अंदर कोई एलिमेंट ही नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, क्या है ई इंटरसेक्शन एफ। ई और एफ का इंटरसेक्शन, ई कहां है, ये रहा हमारा, एफ कहां है, ये, इनके अंदर कॉमन क्या है, सिक्स एलिमेंट है, तो हमारा ई इंटरसेक्शन एफ क्या हो जाएगा, सिक्स। समझ में आ गया यहां तक, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट चलते हैं डी इंटरसेक्शन ई। डी और ई का इंटरसेक्शन, डी कहां है, ये रहा, ई ये रहा, इन दोनों के अंदर कोई भी आपको कॉमन दिख रहा है, नहीं, इसके अंदर वन टू थ्री है, इसके अंदर सिक्स है, कोई भी कॉमन नहीं है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, five. Next A minus C. A minus C का मतलब क्या होता है, ए के एलिमेंट्स में से सी के एलिमेंट्स को सब्ट्रैक्ट कर दो। इसके अंदर क्या है, one two three four five six, C के अंदर थ्री और सिक्स है, तो थ्री और सिक्स को छोड़ के बाकी जो एलिमेंट्स बच गए वो लिख देंगे, वन टू फोर और फाइव।
लिख दिए, क्लियर हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। डी माइनस ई देखते हैं अब क्या होगा। डी माइनस ई, डी के एलिमेंट ये हैं, ई के ये हैं। अब देखो इसके अंदर तो वन टू थ्री है, यहां पे क्या है हमारे पास सिक्स है, तो डी माइनस ई क्या होगा, डी के एलिमेंट्स तो हम सारे लिख देंगे वन टू थ्री सिक्स, तो यहां से कुछ सब्ट्रैक्ट ही नहीं हुआ, तो बस यही डी के एलिमेंट सारे राइट डाउन कर दिए जाएंगे। नेक्स्ट देखते हैं क्या है हमारा ई इंटरसेक्शन एफ डैश। तो पहले हमें एफ डैश फाइंड आउट करना पड़ेगा। एफ डैश का मतलब जो भी इसके अंदर एलिमेंट्स हैं इनसे अलग जो एलिमेंट बच गए। पूरे सैंपल स्पेस में वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स थे, एफ के अंदर थ्री फोर फाइव सिक्स हैं, तो कौन से बचे वन और टू। एफ डैश आ गया हमारा वन और टू। अब हमें निकालना है ई इंटरसेक्शन एफ डैश, तो क्या हो जाएगा E intersection F dash, E ये रहा, एफ डैश ये रहा, इन दोनों में कॉमन कुछ भी नहीं है, तो ये भी क्या हो गया हमारा नल सेट। लास्ट देखते हैं क्या है, एफ डैश निकालना है। एफ डैश अभी अभी निकालना है हमने, वन और टू हो जाएंगे एफ डैश के अंदर एलिमेंट। समझ में आ गई बात, क्लियर है, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। अच्छे से ध्यान से क्वेश्चन करना है, कोई ज्यादा मुश्किल चीज नहीं है, क्लास टेंथ की चीजें यूज होंगी, बट थोड़ा सा दिमाग लगाना है, थोड़ी स्पीड कम करके आपको क्वेश्चन सोल्व आउट करना है। ये मत मानना, एक्साइटेड मत होना, आसान सा क्वेश्चन है अभी कर देते हैं। ऐसे आसान क्वेश्चन ही आपके क्या होते हैं, गलत होने के चांसेस होते हैं। आई होप वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट करके जरूर बताएं, लाइक करें चैनल को, सब्सक्राइब करें और बहुत सारा शेयर जरूर करें। Thank you students for watching Nexa classes.